नमस्कार सर जी, मैं अक्षता गौरी और ये मेरी सहेली आरती
नमस्कार।
आरती वाघमळे।
जी जी।
हम सावित्रीबाई फुले महाविद्यालय की छात्रा आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। हम आपसे सविनय विनती करते हैं कि हमारे मन में होने वाले चंद सवालों के आप जवाब देने की कृपा करें। हमारा पहला सवाल, आपका पारिवारिक जीवन तथा शिक्षा के बारे में हम जानना चाहते हैं।
मेरी आरंभिक शिक्षा तो मेरठ शहर, जहाँ मेरा जन्म हुआ, और शहर में ही मेरी बस्ती थी, जाटव गेट उस बस्ती का नाम था। और वो स्कूल जो था, प्राइमरी स्कूल, वो हमारी बस्ती में ही था, क्योंकि बाहर के जो स्कूल थे वहाँ थोड़ा जाति भेद था, और इसलिए सरकार के द्वारा हमारी बस्ती में ही स्कूल की शुरुआत हुई। और और ज़्यादातर बच्चे, ज़्यादातर नहीं, लगभग सभी बच्चे वहाँ दलित समाज के पढ़ते थे स्कूल में। प्राइमरी स्कूल था, सरकार के अधीन था, तो वहाँ मेरी शिक्षा हुई शहर में। तो ये मैं मेरी शिक्षा का ब्यौरा जो मैंने आपको बताया। और घर के बिल्कुल नज़दीक स्कूल था।
कब शुरू किया और लेखन के पीछे प्रेरणा क्या थी?
जी, लेखन कब से शुरू हुआ?
हाँ।
लेखन तो मेरा बहुत पहले से शुरू हो गया, क्योंकि हमारे शहर में प्रेस बहुत थी, राइटर भी बहुत थे। हर तीसरे, एक चौथी, पांचवी बस्ती में राइटर लोग थे, स्थानीय लोग राइटर जिनको हम कह सकते हैं। कुछ फेमस भी हुए बाद में। विष्णु प्रभाकर हमारे नज़दीक के, मेरठ के ही नज़दीक के थे। तो सबसे बड़ा कारण यह था कि स्कूल कॉलेजों की संख्या अधिक थी। दूसरा कारण, मेरे पिताजी ने 1942 में हाई स्कूल किया था, उनकी दो साल बाद नौकरी लग गई थी सरकारी। मेरा घर शिक्षित था। मेरी बहनें 1950 और 60 के बीच में पढ़ने जाती थी, जो दलित समाज के लोगों में कम होता है। तो एक तो मैंने कारण बताया कि हमारे शहर में बहुत प्रेस थी, अखबार निकलते थे, मेरा परिवार शिक्षित था, तो ये एक अच्छा बात था। दूसरे यह है कि मेरठ में कुछ आंदोलन होते थे, क्योंकि गांव में कभी-कभी जाति भेद के आधार पे उत्पीड़न होता था महिलाओं पे। कुछ पॉलिटिकल लोग आते थे। मेरठ दिल्ली के नज़दीक है, करीब 70-80 किलोमीटर है। तो हम लोग जाते थे 8 साल में, 10 साल में और 11 साल में। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह थी कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर वो उन्नीस सौ तिरपन में मेरठ आए थे, उनका व्याख्यान था उन्नीस सौ तिरपन में। तो मैं उस समय मेरी बहुत कम उम्र थी, लेकिन जो स्मृतियाँ हैं वो मेरे भीतर थी। और पहले फिर बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का जब परिनिर्वाण हुआ, उसके बाद हमारी बस्ती में बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर पुस्तकालय की स्थापना हुई। तो वो एक बड़ा कारण था, माने शिक्षा के प्रति जागरूक होना। लेखन की जो बात है कि हमारे जो मेरठ शहर में बहुत सारे प्रेस थी, नाट्य गृह था और साहित्यिक रूप से प्रोग्राम होते रहते थे, हिंदी भवन था, तो वहाँ हम लोग जाते थे और उस तरह से ये लेखन के प्रति मुझे रुचि होती गई। तो मेरा जवाब ये है आपको।
लेखन के आरंभ की सामाजिक स्थिति और वर्तमान सामाजिक स्थिति में कोई परिवर्तन हुआ है?
बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है। अब 1950 और 60 के दरमियान अगर हम देखें तो हमारे जो बस बस्ती की जो महिलाएँ हैं वो सुबह काम करने जाती थी, दलित समाज की महिलाएँ, और मेरठ में मुस्लिम लोगों का बाहुल्य रहा है, माने वहाँ काफ़ी धनाढ्य लोग मुस्लिम रहते थे, नवाब थे वो, उन उनके बड़े बड़े मकान थे। हमारा जो मेरा जो घर था वो खुद किराए का घर था, तो हालांकि किराया तो बहुत कम था, लेकिन जो जिसको हम नवाब बोलते थे वो खुद किराया लेने आते थे। तो मुस्लिम लोगों का बाहुल्य था, हिंदू लोगों का बाहुल्य था, दलितों पे उत्पीड़न उत्पीड़न होता था, अत्याचार होते थे, भेदभाव होता था। ये सारी स्थिति 1960 तक थी, 1960 तक। 1970 में कुछ कम हुई, फिर मैं दिल्ली आगमन हुआ। तो जो आपका सवाल है कि परिवर्तन तो हुआ काफ़ी, ज़मीन आसमान का फ़र्क उसको हम कह सकते हैं कि आज की डेट में माने और उस समय उसमें काफ़ी परिवर्तन हुआ।
उत्तर भारत और महाराष्ट्र के दलित समाज की समस्या समस्याओं में कोई अंतर है?
जी,
उत्तर भारत और महाराष्ट्र में दलित समाजों में कोई अंतर है?
अंतर विशेष रूप से तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन जो महाराष्ट्र का जो समाज है, क्योंकि यहाँ <clears throat> Karamvir Baburao Patil ji, Jyotirao Phule ji, सावित्रीबाई फुले जी, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी और बाबा साहब से भी पहले शिंदे जी जो समाज सेवा करते थे, उनकी बड़ी संस्था थी। तो बहुत सारे ऐसे संत महापुरुष हुए हैं जिन्होंने समाज सुधार में भाग लिया। उत्तर भारत में बहुत कम महापुरुष हुए, बहुत कम हुए और समाज सुधारक तो हुए, लेकिन वो बाद के दौर में हुए, माने उतना उतना नहीं। इसलिए महाराष्ट्र में जो शिक्षण संस्थाएँ थी वो आज़ादी से पहले बहुत सारी खुल चुकी थी। उत्तर भारत में आज़ादी से पहले बहुत कम शिक्षण संस्थाएँ थी। बाद में भी अगर आज के उसमें हम कंपैरिजन करें तो बहुत ही कम ये हैं शिक्षण संस्थाएँ। ये एक सबसे फ़र्क है ना। और महाराष्ट्र में तो आप देखें कि हर ज़िले में कम से कम दो दो यूनिवर्सिटी, तीन यूनिवर्सिटी हैं और उत्तरी भारत में तीन या चार जिलों में एक यूनिवर्सिटी होती थी माने उस समय। तो बड़ा फ़र्क है माने।
दलितों को न्याय देने में दलित साहित्य का कोई योगदान है?
बहुत बड़ा योगदान है दलित को न्याय देने में और न्याय लेने में। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि न्याय लेना भी एक अलग बात होती है। जब तक न्याय लेने की भावना आपके भीतर नहीं आएगी तो न्याय देने वाले चुपचाप रहेंगे, उनको कोई ज़रूरी नहीं है वो न्याय दें। वो न्याय क्यों दें? जब न्याय लेने वाला आगे आएगा तो दलित सम, जो दलित समाज है, जो साहित्य है, उसको पढ़ के लोगों में जागरूकता आई, ये मैं कह सकता हूँ। तो वो न्याय के लिए वो आगे आए, मंच पे आए और उनको न्याय मिला।
आपने दलित समाज की स्त्रियों की समस्याओं को वाणी देने का प्रयास किया?
दलित समाज की स्त्रियों की समस्याएँ, समाधान, उनके सवालों पर मैं शुरू से लिखता रहा हूँ। मैं आलेख भी लिखता था, बहुत सारे आलेख मैंने लिखे हैं, मैंने नाटक भी लिखे हैं। दलित महिला मेरे उपन्यासों की नायिका रही है और उस तरह से वो उसको बोलना आए, उसके अंदर जागरूकता आए, ऐसा प्रयास मैंने कहानियों में भी किया है, कविताओं में भी हुआ है, उपन्यासों में भी हुआ है और नाटकों में भी हुआ है। तो आरंभ से ही मान सकते हैं, जैसे क्या मुझे खरीदोगे महिला प्रधान उपन्यास, जिस पे बाद में फीचर फिल्म भी लिखी, स्क्रिप्ट लिखी, हालांकि वो आई नहीं, उस पर नाटक भी लिखा। तो महिला प्रधान है, मतलब महिला की जो समस्याएं होती हैं वो कैसे उससे जूझते हुए, मतलब आगे बढ़ते हुए समाधान करती है।
क्या आज की राजनीति सामाजिक स्वास्थ्य खराब कर रही है?
आज की राजनीति लगभग लगभग मैं कह सकता हूँ कि वो समाज में द्वेष फैला रही है, समाज में मतभेद फैला रही है, भेदभाव फैला रही है, जाति की भावना जो थोड़ा कम हो गई थी बीच में, उसको उभार रही है। क्योंकि जो पॉलिटिशियन हैं वो ऐसा परिवेश चाहते हैं। वो चाहते हैं कि समस्या हो, समस्या का निराकरण वो नहीं चाहते ज़्यादातर माने। इसलिए मैं आरंभ से है ऐसे तमाम जो राजनीतिज्ञ हैं उनके खिलाफ मैं लिखता रहा हूँ।
आर्थिक समस्या के कारण आज अन्य समाज भी आरक्षण मांग रहे हैं, क्या ये उचित है?
आरक्षण सभी को देना चाहिए, मेरा शुरू से ये विचार रहा है, जो भी गरीब है बच्चा, उन सभी को आरक्षण देना चाहिए। ऐसा मैं मान रहा हूँ कि अब जो भी आरक्षण मांग रहे हैं उनकी आर्थिक स्थिति को पहले देखना चाहिए कि वो उस लायक है या नहीं है, उनके बच्चे उतने गरीब हैं या नहीं हैं। तो जो भी गरीब परिवार हैं उन सभी गरीब परिवारों के बच्चों को आरक्षण मिलना चाहिए।
नए साहित्यकारों के लिए आपका क्या संदेश है?
जी,
नए साहित्यकारों के लिए आपका क्या संदेश है?
नए साहित्यकारों के लिए तो मेरा सबसे पहले संदेश होता है वो पढ़ें, पढ़ना ज़रूरी है। कोई एक पेज अगर हम लिखते हैं तो दस पेज पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि वो भाषा शैली उस तरह से उसको ज्ञान होता है। पढ़ने से लेखकों की भाषा अलग से पता चलती है। तो पढ़ना ज़रूरी है। मेरा संदेश यह है कि वो पहले पढ़ें और फिर लिखने का प्रयास करें और लिखें वो सकारात्मक रूप से माने। ऐसा ऐसा लेखन करना चाहिए जिससे समाज में एकीकरण हो, संगठन पैदा हो और हर आदमी के अंदर चेतना जागृत हो।
वैश्विक साहित्य की वर्तमान स्थिति के बारे में आपकी क्या राय है?
वैश्विकता वो तो ऐसा है ना कि देखिए आप तो एक तरफ हम ये कहते हैं कि जैसे वसुधैव कुटुम्बकम भी आरंभ में एक माने बहुत सारी बातें कही, फिर कहते हैं कि अब दुनिया एक है और तो उस उससे उसके नेगेटिव पॉइंट भी हो रहे हैं। उससे क्या हो रहा है कि जो हमारी विरासत है, जिसको हम देसी समाज बोलते हैं माने, उस पे कहीं ना कहीं मतलब चोट हो रही है। जो गांव हैं, कस्बे हैं, उनमें जो लोग रह रहे हैं, उनकी जो संस्कृति है, उनका जो लेखन है वो प्रभावित हो रहा है। जब हम पूरी दुनिया की बात करते हैं ना, तो हम जो आम आदमी है, आम लेखक है, आम जो जीवन जी रहा है, वो कहीं थोड़ा सा छूटता चला जाता है, उसके सवाल छूटते चले जाते हैं। यह है। तो।
साहित्य लेखन के अलावा आपको किन बातों में विशेष रुचि है?
साहित्य लेखन के अलावा मेरे को केवल आ, यायावरी में है, यायावरी शब्द समझते हैं ना? यायावरी माने जो व्यक्ति घूमता रहे माने, उसमें मेरी रुचि है। मैं दूसरे यह है कि मैं लोगों को मिलता हूँ, जाता हूँ, झुग्गी झोपड़ी कॉलोनीज में मैं पहले जाता था, हिंदी अकादमी के माध्यम से मैंने काम किया है। जो पढ़ना नहीं जानते थे, उनको पढ़ने के लिए किताबें वो सब सरकार देती थी, मैं जाता था। तो मैं दूरदर्शन मतलब टीवी नहीं देखता हूँ, रेडियो पर भी बहुत कम मतलब ये करता था। माने ऐसा काम मैं नहीं करता जिसमें व्यक्ति का बिला वजह कोई समय बर्बाद हो।
आपसे बात करके हमें बहुत अच्छा लगा।
जी, मुझे भी अच्छा लगा।
धन्यवाद।